गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम 10th Class के लेसन फर्स्ट रासायनिक अभिक्रियाएँ समीकरण का टॉपिक रासायनिक समीकरण के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले के वीडियो में हम देख चुके हैं रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं और उसके प्रकार, साथ ही साथ हम संक्षारण और विकृत गंधिता को भी समझ चुके हैं। अब हम देखेंगे रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं और रासायनिक समीकरण को किस प्रकार से संतुलित किया जाता है। इसके साथ ही हमारा लेसन फर्स्ट कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। ओके, चलो शुरू करते हैं बेटा। Chemical reaction and equation lesson first. इसका फर्स्ट टॉपिक है रासायनिक समीकरण, chemical equation. Chemical equation किसे कहते हैं, इसको हम पहले डेफिनेशन देखते हैं फिर समझते हैं। किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले प्रतीक एवं सूत्र की सहायता से रासायनिक अभिक्रिया को प्रदर्शित करने की विधि को रासायनिक समीकरण के रूप में जाना जाता है। तो कोई भी रासायनिक अभिक्रिया होती है, chemical reaction, इसमें जो पार्ट, इसमें जो सब्सटेंस पार्ट लेते हैं जिनको बोलते हैं रिएक्टेंट, ठीक है। अगर वो एलिमेंट है तो उसको प्रतीक के रूप में, सिंबल्स के रूप में, और कंपाउंड है तो उसको फार्मूला या सूत्र के रूप में हम रासायनिक अभिक्रिया में प्रदर्शित करते हैं, और इसी विधि को हम कहते हैं रासायनिक समीकरण। इसको देखते हैं हम इंग्लिश में भी एक बार। The method of representing a chemical reaction with the help of symbols and formulas of the substance involved in it is known as a chemical equation. किसी भी chemical reaction के अंदर पार्ट लेने वाले जो रिएक्टेंट होते हैं, अगर एलिमेंट होगा तो सिंबल के रूप में और कंपाउंड होगा तो फार्मूला के रूप में उसको रिप्रेजेंट करते हैं, और इसी मेथड को क्या बोलते हैं, chemical equation. जैसे एग्जाम्पल है, हम बोले कोई रासायनिक अभिक्रिया, जब जिंक पर सल्फ्यूरिक एसिड डाला जाता है तो जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन गैस बनती है। इसको लिखने के लिए हमें कम से कम दो या तीन लाइन चाहिए होती हैं, इसलिए तो शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं हम। जिंक का ये एक एलिमेंट है तो हमने इसका क्या लिख दिया, सिंबल जिंक। सल्फ्यूरिक एसिड ये कंपाउंड है तो इसका हमने लिख दिया formula S two S O four. तो क्या बनता है, जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन गैस। इस प्रकार से हमने सिंबल्स और फार्मूला की सहायता से इसको शॉर्ट रूप में डिनोट कर सकते हैं, शॉर्ट रूप इसको प्रदर्शित कर सकते हैं। इसीलिए इसकी डेफिनेशन एक और बनती है जो हम देखते हैं आगे। और अथवा a chemical equation is a shorthand method of representing a chemical reaction. तो chemical equation, रासायनिक समीकरण क्या है, इज है एक शॉर्ट हैंड मेथड, एक संक्षिप्त रूप में chemical reaction को प्रदर्शित करने का तरीका है।
ठीक है बेटा, समझ में आ गया आपको यहाँ तक? इसमें आगे देखते हैं, फिर आगे देखते हैं संतुलित रासायनिक समीकरण का महत्व है। अब हमने इस chemical equation को बैलेंस कर दिया, बैलेंस करेंगे, बैलेंस करने का महत्व क्या उसके हम देखेंगे आगे। संतुलित रासायनिक समीकरण को बैलेंस करना, संतुलित करना, तो उसका महत्व क्या है। द्रव्यमान संरक्षण नियम के अनुसार, द्रव्यमान संरक्षण नियम के अनुसार according to law of conservation, mass conservation के अनुसार किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में ना तो द्रव्यमान का निर्माण होता है और न ही विनाश। मतलब किसी भी रिएक्शन के अंदर मास को ना तो हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, ना ही हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में उत्पाद तत्वों का कुल द्रव्यमान अभिकारक तत्वों के कुल द्रव्यमान के बराबर होता है। मतलब कोई भी रासायनिक अभिक्रिया है, कोई भी chemical reaction है, इसमें जो अभिकारक है, अभिकारक कौन से होते हैं? जो अभिक्रिया में भाग लेते हैं। जैसे यहाँ पर एच टू ओ टू, अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक तीर के बाईं तरफ, उत्पाद क्या बनता है? एच टू ओ तीर के दाईं तरफ। अब इस अभिक्रिया में भाग लेने वाले दोनों तरफ तत्वों का द्रव्यमान कितना होना चाहिए? इक्वल होना चाहिए, बराबर होता है। मतलब यहाँ पे इसका द्रव्यमान कितना है? हाइड्रोजन का द्रव्यमान है एक, एक गुणा दो इसके मॉलिक्यूल्स, दो इसके एटम है। ऑक्सीजन कितना होता है? सोलह गुणा दो, टोटल कितना हो गया? दो प्लस बत्तीस, टोटल कितना हो गया? बत्तीस दो, टोटल हो गया थर्टी फोर। कितना हो गया? थर्टी फोर। क्या यहाँ पर थर्टी फोर है? एच टू दो गुणा एक प्लस सिक्सटीन, सोलह प्लस दो टोटल कितने हैं? एटीन। नहीं है बैलेंस, तो इसको बैलेंस करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम टू लगाते हैं, एटीन टू जा, और यहाँ पर भी हम लगाते हैं टू। अब हम देखते हैं इसका बैलेंस हो गया। हाइड्रोजन के कितने हो गए? दो गुणा दो चार प्लस सोलह दूनी बत्तीस, दो गुणा दो चार प्लस सोलह गुणा दो बत्तीस, थर्टी टू। इसको मल्टीप्लाई करते हैं, एटीन मल्टीप्लाई बाई टू, क्योंकि हमने आगे संख्या कितने लगाई है? टू लगाई है, तो थर्टी सिक्स। दोनों तरफ द्रव्यमान कितना हो गया, मास कितना हो गया? इक्वल हो गया। ठीक है, तब देखते हैं रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की विधि। किसी भी रासायनिक इक्वेशन को हम कैसे बैलेंस कर सकते हैं उसकी विधि देखते हैं हम। इसका नाम है Hit and trial विधि। इसके अंदर फोर स्टेप होते हैं बेटा। तो फर्स्ट स्टेप है रिएक्टेंट अभिकारक को बाईं तरफ़ एवं उत्पाद को दाईं तरफ़ रखते हुए किसी रासायनिक अभिक्रिया को शब्द समीकरण के रूप में लिखना। मतलब कोई भी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, उसको हम शब्द समीकरण के रूप में लिखते हैं। शब्द मतलब जिस प्रकार से जिंक है, इसको मैंने इसका सिंबल नहीं दिखाया, इसका प्रतीक नहीं दिखाया, मैंने इसको शब्दों के रूप में लिखा है। इसको बोलते हैं शब्द समीकरण। तो पहले हम सबसे पहले किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को वर्ड इक्वेशन के रूप में लिखते हैं, जैसे zinc plus sulphuric acid, zinc sulphate plus hydrogen. या हम दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, मैथेन प्लस ऑक्सीजन। जब मैथेन ऑक्सीजन से रिएक्शन करती है या मैथेन को जब वायु की उपस्थिति में जलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनता है। ठीक है, ये हमने इसकी रासायनिक अभिक्रिया की वर्ड इक्वेशन लिख दी है, शब्द समीकरण हमने लिख दिया है। अब सेकंड स्टेप है इसका, शब्द समीकरण के अभिकारक एवं उत्पाद को प्रतीक एवं सूत्रों की सहायता से प्रदर्शित करना। मतलब शब्द समीकरण जो हमने लिखा था यहाँ पर, इसके जो भी अगर एलिमेंट है तो इसको सिंबल के रूप में और कंपाउंड है तो इसको फार्मूला के रूप में रिप्रेजेंट करना है। तो सी एच फोर मीथेन का फार्मूला है और ऑक्सीजन का प्रतीक है ओ टू, सिंबल है इसका ओ टू। जब इसके आपस में रिएक्शन करते हैं तो हमने आगे लिखा कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू इस कंपाउंड का फार्मूला है और जल का वाटर का फार्मूला है एच टू ओ। इस प्रकार से हमने सेकंड स्टेप इसका कंप्लीट कर लिया है। अब इसका देखते हैं थर्ड स्टेप। थर्ड स्टेप देखते हैं आगे। इसमें देखो, सबसे छोटे गुणांक की सहायता से समीकरण को संतुलित करना। मतलब ऐसी कौन सी संख्या जिसको हम गुणा करके इस समीकरण के तीर के बाईं तरफ और तीर के दाईं तरफ दोनों तरफ जो एलिमेंट हैं उसके नंबर को हम बराबर कर सकें। अगर हम दोनों तरफ एलिमेंट को बराबर कर दिया तो मतलब ये क्या हो गया, संतुलित रासायनिक समीकरण या फिर बैलेंस इक्वेशन, chemical equation. ठीक है, तो उसमें देखते हैं C H four O two जो रिएक्टेंट है वो इस एरो के बाईं तरफ लिखे हुए हैं। ये एरो दिखाता है कि अभिक्रिया की डायरेक्शन किस तरफ है। अगर ये एरो इस तरफ जा रहा है तो अभिक्रिया रिएक्शन की डायरेक्शन आगे की तरफ है। ठीक है, उसके लेफ्ट हैंड साइड होते हैं वो होते हैं रिएक्टेंट या फिर अभिकारक, और इस एरो के राइट हैंड साइड उसको बोलते हैं प्रोडक्ट या फिर उत्पाद। अब जो लेफ्ट हैंड साइड जितने भी रिएक्टेंट हैं उसके जितने एलिमेंट हैं उनको हम अलग अलग लिख लेते हैं। सी एच ओ, एक सी है, एक एच है और एक ओ। उसकी संख्या हमने लिखी, कार्बन कितना है वन, हाइड्रोजन कितना है फोर, ऑक्सीजन कितना है टू। हमने इसको ऐसे कैसे लिख दिया। अब हम देखते हैं राइट हैंड साइड यहाँ पर हम लेफ्ट हैंड साइड लिखेंगे, यहाँ पर राइट हैंड साइड। कार्बन का नंबर है इसमें वन, ऑक्सीजन का नंबर हाइड्रोजन का नंबर इसमें टू, ऑक्सीजन है टू और वन थ्री। तो हमें इस तरफ दोनों की संख्या कंप्लीट करने के लिए किसी नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा। हमें इसके फार्मूला का कोई चेंज नहीं करना। सबसे पहले हम इस फार्मूले को बॉक्स के अंदर बंद कर देते हैं। हम इस फार्मूले को कोई चेंज नहीं कर सकते। हमें जो भी नंबर लिखना है उसके बॉक्स के आगे लिखना है। तो देखते हैं आगे, यहाँ पे कार्बन कितना है वन, इस तरफ भी कार्बन कितना है वन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है टू, यहाँ पे कितना है टू, तो यहाँ पे हाइड्रोजन हम टू से मल्टीप्लाई कर दे तो दोनों तरफ हाइड्रोजन के नंबर बराबर हो जाएंगे। यहाँ पे हमने हाइड्रोजन का टू लगा दिया। जैसे हमने हाइड्रोजन का टू लगाया तो ऑक्सीजन के नंबर कितने हो गए, टू तो थे पहले से ही और टू ये हो गए, क्योंकि जब ब्रैकेट के बाहर हमने टू लगाया तो दोनों संख्या से मल्टीप्लाई होता है, जैसे आप मैथ में देखते हो उसी प्रकार से इसमें हाइड्रोजन कितने हो गए फोर और ऑक्सीजन कितने हो गए टू, तो ऑक्सीजन कितने हो गए यहाँ पर फोर। अब ऑक्सीजन फोर हो गए तो यहाँ पर ऑक्सीजन कितने हैं टू, और हम यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दें तो ऑक्सीजन के नंबर कितने हो गए फोर। तो हम यहाँ पर टू लगाएंगे और यहाँ पर टू लगाएंगे। ऐसा ही करते हम देखते हैं कि दोनों तरफ एलिमेंट्स की संख्या है वो बराबर हो गई है और इसकी रिएक्शन क्या हो गई बैलेंस। इसको बोलते हैं बैलेंस chemical equation. ठीक है, जब मैथेन को ऑक्सीजन के साथ गर्म करते हैं या मैथेन को वायु के प्रेजेंस में जलाते हैं तो सी ओ टू बनता है, जल बनता है और साथ में क्या निकलती है आपको पता ही है, जब कोई वस्तु जलती है तो साथ में क्या निकलती है, हीट निकलती है। क्या निकलती है, हीट और लाइट। ठीक है, फिर नेक्स्ट स्टेप है step four, make the reaction more informative by indicate the physical state of reactant and product. अब देखो इस रिएक्शन के अंदर हम इसको मोर इंफॉर्मेटिव कैसे बना सकते हैं। C H four plus O two C O two plus H two O plus heat. अब इसको मोर इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए हमें इसमें दिखाना पड़ेगा कि ये सब्सटेंस किस पर, किस स्टेट में है, सॉलिड में है, लिक्विड में है या फिर गैस में है। तो इसमें हम दिखा सकते हैं जो मैथेन है वो गैस फॉर्म में होता है, ऑक्सीजन वो भी गैस फॉर्म में होता है, इसलिए हम जी लगाते हैं, सी ओ टू भी गैस फॉर्म में है, और जब उसमें वाटर बनता है वो भी किसमें बनता है, गैस फॉर्म में बनता है। अगर किसी भी रिएक्शन के अंदर अगर सॉलिड सब्सटेंस है तो हम एस से शो करते हैं, जिसे यहाँ पर हमने जी लगा रखा है। लिक्विड है तो हम एल से शो करेंगे और गैस है तो हम जी से शो करते हैं, जैसे हमने यहाँ पे जी लगा रखा है। अगर यहाँ पे कोई सब्सटेंस सॉलिड होता तो हम लगाते हैं एस और लिक्विड फॉर्म में होता है तो हम लगाते हैं एल। अगर किसी पदार्थ का वाटर के अंदर सॉल्यूशन बना हुआ है तो उसको बोलते हैं एक्वस। क्या बोलते हैं? इसको ए क्यू से डिनोट करते हैं। एक्वस को हम ए क्यू से डिनोट करते हैं। एक्वस क्या होता है? किसी भी सब्सटेंस का वाटर के अंदर सॉल्यूशन। हम देखते हैं अगर किसी रिएक्शन के अंदर हीट एब्जॉर्ब हो रही है तो इस एरो के ऊपर हम जैसे कोई भी रिएक्शन लेते हैं हम A plus B A A B plus C D, तो रिएक्शन बन जाती है A C plus B D. इसके अंदर हम देखते हैं अगर रिएक्शन के अंदर अगर हीट एब्जॉर्ब हो रही है तो हो रही है तो उसको हम इस प्रकार से डेल्टा का साइन बनाकर हीट को शो कर सकते हैं। अगर गैस के रूप में हम गैस को हम तीर इस प्रकार से ऊपर की तरफ शो कर देंगे, मतलब गैस निकल रही है। ठीक है, इसी प्रकार से अगर कोई प्रेस अवक्षेप बनता है, प्रेसिपिटेट बनता है, तो हम एरो को नीचे की तरफ कर देते हैं। जैसे मैं एग्जांपल देती हूँ आपको इस प्रकार का एक, जैसे barium chloride plus sodium sulphate क्या बन गया, B A S O four plus N A C L. Barium chloride ये क्या है, एक एक्वस है, बेरियम क्लोराइड का वाटर के अंदर सॉल्यूशन है। सोडियम सल्फेट का भी क्या है, एक्वस है। बेरियम सल्फेट क्या बन गया, ये सॉलिड एस बन गया, अवक्षेप बन गया, अवक्षेप प्रेसिपिटेट बन गया। अवक्षेप अभिक्रियाएं वो होती हैं जिसके अंदर किसी अभिक्रिया के अंदर अवक्षेप का निर्माण होता है, प्रेसिपिटेंट का निर्माण होता है। NaCl ये क्या है, ये बनता है एक्वस। इस प्रकार से हमें अधिक जानकारी मिलती है कि B A C L two aqueous form में लिया गया था, N A two S O four का भी जलीय विलयन लिया गया था, वाटर सॉल्यूशन, और इसमें B S O four solid phase में मिलता है, वाइट कलर का सब्सटेंस होता है, इसलिए मैं एस लिखा हुआ सॉलिड, और N A C L aqueous के रूप में उपस्थित होता है। इस प्रकार से हम रिएक्शन को और अधिक इन्फॉर्मेटिव बना सकते हैं। इसे नेक्स्ट वीडियो में इसकी क्वेश्चन आंसर करेंगे और इस प्रकार के अभिक्रिया रिएक्शन को बैलेंस करने के और भी प्रैक्टिस करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही बेटा, थैंक यू.